Friends welcome to we Bright Education YouTube channel. तो देखिए ये जनरल मैथ्स का क्वेश्चन है हाफ एग्जाम का। आज ही एग्जाम हुआ है, ये kamrup district का है, ठीक है, यानी गुवाहाटी का kamrup district का ये पेपर है। और एक बच्चे ने हमें पीडीएफ बनाकर सेंड किया, उनको हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। हालांकि उनका नाम पता नहीं है, लेकिन kamrup district का बहुत सारे बच्चे ने सेंड किया था, किंतु, अ, सभी का विजिबल ठीक नहीं था। तो एक बच्चे का देखा पीडीएफ फॉर्म में उन्होंने भेजे हैं, तो उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। तो देखिए आप लोग भी इस तरह हेल्प करते रहें। जिस जिस डिस्ट्रिक्ट का एग्जाम हो रहा है अपने पेपर को पीडीएफ बनाकर ज़रूर मुझे भेजें और मैं सभी का हेल्प करूँगा। आप बस मेरा हेल्प कीजिए, मैं सभी का हेल्प करूँगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको वो मेरे व्हाट्सएप नंबर का लिंक, अ, व्हाट्सएप नंबर का नंबर दे, हालांकि डिस-, अ, दे देता हूँ डिस्प्ले में, double eight seven six nine six two six eight six, ठीक है, double eight seven six nine six two six eight six, ये मेरा नंबर है। आपका एग्ज़ाम होता है और एग्ज़ाम देने के बाद आप घर आकर कृपया करके बस एक काम करना है कि आपको पीडीएफ बनाना है और सेंड करना है। पीडीएफ बनाना नहीं आता हमें मैसेज करें, हम आपको एक वीडियो दे रहे हैं, उस वीडियो में बहुत ही बारीकी से समझाया गया है पीडीएफ किस तरह बनाना है और आपको सेंड करना है, ताकि सभी का हेल्प हो। देखिए आपका भी हेल्प हो रहा है, हम बहुत सारे चार पांच डिस्ट्रिक्ट का पेपर आपको दे रहे हैं, आपका भी हेल्प हो रहा है, आप भी दीजिएगा, उन लोगों का भी हेल्प होगा, तो हम मिलजुल के आगे बढ़ेंगे। देखिए मैथ्स की क्वेश्चन हालांकि बहुत ही अच्छा था, इंटरेस्ट था, क्योंकि वैसा कोई, अ, डीपली क्वेश्चन पूछा नहीं गया, ठीक है। तो क्वेश्चन की पैटर्न की बात करें बहुत ही इजी थी। और, उम, हालांकि ये तो एमसीक्यू बेस पे है, वन, अ, चार ऑप्शन दिए गए हैं, एम एन और घन मूल्य हो इतने ते एन और मान होबो, ठीक है। ये class 10 की है, देखिएगा, और आज ही एग्जाम हुआ था। हम S C F L C M भी दिया हुआ है, देखिए एल सी एम दिया है ninety one, uh, twenty, direct book का क्वेश्चन है, क्या बोलूँ। 9126 का अगर L C M 182 होता है, then S C F 9126 का आपको कुछ नहीं करना है। हमको एक फार्मूला मालूम है, देखिए एक फार्मूला मालूम है, L C M into S C F, इसके बाद equal A into B, A मतलब फर्स्ट नंबर, बी मतलब सेकेंड नंबर। आपको L C M S C F, A into B, मतलब यहाँ पे तो एल सी एम दिया हुआ है ninety one, sorry one eighty two, one eighty two, ठीक है। और ए इंटू बी मतलब, अ, अगर मैं इसको डिवाइड देता है ninety one into twenty six, तो ये चला जाएगा आपका, ठीक है। देखिए बच्चे इसका अगर डिवाइड दीजिएगा ना, फॉर्मूला वही है, L C M into S C F equal to A into B, A into A मतलब फर्स्ट नंबर है, बी इंटू सेकेंड नंबर, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, और ये इसका एल सी एम ही है। डिवाइड दीजिएगा आपका 13 आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। 13 ही राइट आंसर है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, 13 ही राइट आंसर है। उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन से बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको सॉल्व करना है। प्रोडक्ट ऑफ द जीरो, ये तो हमेशा पूछता है फाइनल एग्जाम में।
The pair of linear equation से क्वेश्चन बने हुए हैं, ये देखना, बस फॉर्मूला पूछ लिया गया है। Distance between the two points zero का एक एक्स एक्सेस, ये हमेशा पूछता है। फाइनल एग्जाम का favourite question, mostly favourite question आपके फाइनल एग्जाम में, बोर्ड का एग्जाम में ये पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको बनाना आना चाहिए आपको। अगर ये मैं एक सॉल्व किया था, अ, करीब करीब मैंने लास्ट फाइव इयर्स का क्वेश्चन का एक एक मार्क का जो भी एमसीक्यू क्वेश्चन आता है, जो भी ऑप्शनल बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, वो मैं सॉल्व करके दिखाया था। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दूंगा। आपको ये नहीं सोचना है कि ये फाइनल में नहीं आएगा, आपको सोचना है कि फाइनल में आएगा, भले ही वो फाइनल का पेपर है, ठीक है, लेकिन हाफ ईयरली में आएगा, ठीक है, फाइनल में भी आएगा, हाफ ईयरली में भी आएगा वो क्वेश्चन, पैटर्न एक ही रहता है। और वहाँ भी मैं डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला बतला दिया हूँ, L C M S C M निकालने का फॉर्मूला बतलाया हूँ, ठीक है। तो वो वीडियो मैं दे दूंगा, आप जरूर देखिएगा, उसे देखना जरूरी है, मोस्टली इंपॉर्टेंट है। किंतु ये भी क्वेश्चन आया होता द्विघात समीकरण से, sine theta equal to cos theta, then the value of the theta, theta क्या होगा। देखिए साइन और कोस कब बराबर होता है, और कोस, देखिए साइन और कोस की बात नहीं करूं मैं, अगर टेन और कोट की बात करूं, कोसेक एंड सेक की बात करूं, साइन एंड कोस की बात करूं, सभी साइन कोस 45 में बराबर होगा, टेन कोट 45 में बराबर होगा, कोसेक सेक 45 में बराबर होगा। ये दोनों, इन दोनों का इक्वल कब होता है, 45 डिग्री में। आप देखते होंगे वैल्यू एक ही रहता है, 45 डिग्री, 100% ये 45 डिग्री होगा। जो बच्चे दिए था उसका सही था। Triangle ABC equal to angle C equal to 90 degree, then the value of the sine A plus B, ये पूछा है। अच्छा चलिए मैं बना के देखता हूँ। तो यहीं पे हालांकि अगर मैं एक ट्रायंगल बनाता हूँ, ये हो गया ट्रायंगल, बोला है सी 90 डिग्री, इसको सी पकड़ता हूँ, इसको ए पकड़ लेता हूँ, इसको बी पकड़ लेता हूँ, ठीक है। ये 90 डिग्री है, हो सकता है। अब पूछा है A plus B, sine A plus B, A plus B, ये इन दोनों का वैल्यू कितना होना चाहिए। ये अगर 90 डिग्री है तो इन दोनों का वैल्यू भी 90 डिग्री ही होना चाहिए। अच्छा 90 डिग्री तो होना चाहिए। यानी अब बताइए हमको, थोड़ा सा, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, मैं दिखा रहा हूँ फिर से, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। ये ट्रायंगल है, यहाँ पे बोला है angle C equal to 90 degree, that means ये सी है, ये 90 डिग्री है, राइट, 90 डिग्री है। अगर इसको नेमिंग में सी करता हूँ तो ये ए रखूँगा, ये बी रखूँगा, रख लिया मैं, रख सकता हूँ, या इसको भी बी रख सकते हैं, इसको ए रख सकते हैं, ये आपकी ऊपर डिपेंड करता है, योर सेल्फ। आप डिपेंड करते हैं कि आप नेम क्या रखेंगे, ए बी ऊपर नीचे हो सकता है। अब एग्जामिनर बोला है angle C equal to 90 degree, अगर ये 90 डिग्री होता है, राइट, ये 90 डिग्री होता है, तो ये प्लस बी, ये और ये, इन दोनों का वैल्यू कितना होगा? वी नो डेट, हमें मालूम है the triangle three angle are equal to one eighty degree. हमें मालूम है एक त्रिभुज की तीनों कोनों का योगफल, तीनों कोनों मिलाकर ये, ये मिलाकर 180 डिग्री होता है। ये अगर 90 है ऑलरेडी पहले से है, तो इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँ तो 90 होगा, राइट, 90 होगा कि नहीं? ए और बी को ऐड करूँ तो 90 होगा। अब याद रखिएगा ए बी को ऐड करने से 90 होगा, यानी एग्जामिनर बहुत चालाक है, बस साइन 90 डिग्री का वैल्यू पूछा है। What is the value of sine 90 degree, right? 0 degree 0 होता है, 90 डिग्री का वैल्यू कितना होता है? 1 होता है, 1 होता है कि नहीं? 30 डिग्री वन बाई टू होता है, वन बाई रूट टू और फोर्टी फाइव डिग्री होता है। 90 डिग्री का वैल्यू 1 होता है, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। ठीक है बच्चे, ये वाला 100% 1 ही होगा। ठीक है, जो बच्चे 1 दिए थे वो राइट दिए थे। अब पूछा है find the last number which the number of 1525 is to be multiplied so that becomes a perfect square. ये परफेक्ट स्क्वायर का आया था, हालांकि क्वेश्चन कोई टफ नहीं है, बहुत ही इजी है। मैं यहाँ पे सॉल्यूशन नहीं दिखा रहा हूँ, बस आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ। अगर देखिए मेरी, मैं हिंदी से बोल रहा हूँ, बहुत सारे असम के ऐसे स्टूडेंट हैं असमीज मीडियम से बिलोंग्स करते हैं, उनको हिंदी अच्छी तरह समझ में नहीं आती। अगर आपको समझ में नहीं आ रही है, इंग्लिश मीडियम वाला, वाले के लिए तो हालांकि सुविधा होता है, उनको हिंदी बहुत अच्छे से समझ में आती है। फिर भी कहता हूँ आप लोगों को अगर लैंग्वेज में कोई कम्युनिकेशन अगर, अ, डिस्टर्ब हो रहा है कि मैं जो बोल रहा हूँ आपको समझ में ना आए, तो आप एक कमेंट कीजिएगा, सर असामीज में वीडियो बनाए, हिंदी में बनाए या इंग्लिश में बनाए, मैं ज़रूर बनाऊँगा। ठीक है। তো যি হওক না কিয়, যদি অসমীয়া মিডিয়ামৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক আছে, সিহঁতৰ কিবা অসুবিধা হয় তেনেহ'লে এটা কমেণ্ট কৰি দিয়ক, ছাৰ অসমীয়াত ভিডিঅ' বনাই দিয়ক, তেনেহ'লে মই সেইবিলাক অসমীয়াতে ক'ম। একো নহয়, আপুনি এটা মোক কমেণ্ট কৰক, জনাওক মোক যে মই বুজিব নোৱাৰোঁ। ठीक है, तो वही बातें हैं। Find the distance between, distance का आया था, आता ही है। उसके बाद फाइंड द वैल्यू, बहुत अच्छा है, आपको साइन थीटा कोस थीटा यानी वैल्यू और ट्रिग्नोमेट्री की याद होनी चाहिए। डायरेक्ट है, डायरेक्ट है, दो मार्क का है बच्चे का जैसा दिया है। X plus one by x equal to three, then x not equal to zero, x का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। तो बताइए आंसर कितना, समीकरण का मूल निर्णय करा, रूट निकालना है, आता है। Proof that root over five is is number number. देखिए मेरा पास बहुत सारा, अ, क्वेश्चन है मैथ्स का, मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ। हालांकि एक बात कहना चाहता हूँ, हर एग्जामिनर ने या तो रूट थ्री दिया है, या तो रूट फाइव दिया है, या रूट टू दिया है, ये तो दिया ही है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी पूछता है three plus two root five, ऐसा पूछता है। कभी-कभी ऐसा भी पूछता है थ्री रूट फाइव, ठीक है, थ्री रूट फाइव। कभी कभी एग्जामिनर ऐसा भी पूछता है थ्री माइनस रूट फाइव, यानी चार पैटर्न होते हैं। ये इरेशनल नंबर का चार पैटर्न होता है, या तो प्लस में, या तो माइनस में, या सिंगल, या इंटू, ये चार पैटर्न है। अगर कोई बच्चा चारों पैटर्न को सीख लेता है तो उसका ये क्वेश्चन कभी मार जाएगा ही नहीं। और बाय द वे कहना चाहता हूँ कि फाइनल एग्जाम में, फाइनल एग्जाम में एग्जामिनर का सो फेवरेट क्वेश्चन, इसको एग्जामिनर कभी मिस नहीं करता है, देता ही है, या root root three, three plus two, ऐसे एक तो देगा ही देगा। क्वेश्चन को स्लाइड कर रहा हूँ, आप जरूर देख लें, या तो स्क्रीनशॉट ले लें, लेके इसे सॉल्व जरूर करें। सो मोस्टली इंपॉर्टेंट कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में एक ही क्वेश्चन को कई बार रिपीट किया गया है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन डायरेक्ट हमें देखने को मिला था kokrajhar district में, यही वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो बहुत सारा ऐसा, और डिस्टेंस बिटवीन ये वाला तो क्वेश्चन मतलब भले ही वैल्यू अलग-अलग था, अलग-अलग एग्जामिनर ने वैल्यू अलग-अलग किए वहाँ पे दिया था, लेकिन सभी डिस्ट्रिक्ट ने इसको कवर किया। dibrugarh, जोरहाट, kokrajhar, बरपेटा, सभी डिस्ट्रिक्ट ने इसको कवर किया। यहाँ तक का देखा गया कि आज आप लोग का एग्जाम जो गुवाहाटी में हुआ kamrup district का, वहाँ भी कवर किया गया है। तो सभी एग्जामिनर इसको फॉलो कर रहा है। यहाँ से सिलेबस का भी पता लगता है। ये भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर देखा गया, सेम क्वेश्चन, क्वेश्चन में कोई चेंजिंग नहीं दिखाया गया, ठीक है। तो ये बना ले, ये भी बना ले, बहुत अच्छी बात है कि ये वाला क्वेश्चन दे चुका है। इसका बस कुछ नहीं करना है, P S by, sorry P Q by P S, P R by P T, इसके बाद जो वैल्यू दिया है आपको दिखाना है, तो प्रूव करना था, ये एक ज्योमेट्री था। প্ৰমাণ কৰা যে যদি এডালৰ ৰেখা কোনো ত্ৰিভুজৰ এটা বাহুৰ সমান্তৰালকৈ টনা হয় আৰু ৰেখাডালৰ আন দুটা বাহুক দুটা নিৰ্দিষ্ট বিন্দুৰ ছেদ কৰে, তেনেহ'লে সেই বাহু দুটা একে অনুপাতত বিভক্ত হ'ব। हालांकि ये मैं गारंटी नहीं लेता हूँ ये ज्योमेट्री आपके यहाँ पे देगा, क्योंकि ये नहीं दे सकता है, ये अलग ही देगा। लेकिन 2015 और 16 में जो ज्योमेट्री आए थे वो बहुत एग्जामिनर फॉलो किया है, इसलिए उसको आप ज़रूर देखें। ये वाला प्रूफ डे देखिए, ये सिलेबस के अंदर था ही नहीं। अगर 40% रिड्यूस कर दिया गया है चैप्टर को, मैंने बोला था कि 40% आपका सिलेबस रिड्यूस किया गया है, सिलेबस में 40% रिड्यूस करने के बाद ये वहाँ पे था नहीं, इसके बावजूद भी दे दिया है। तो मैं क्या बोलूँ, सिलेबस को भी कभी-कभी फोकस करता है, कभी नहीं कर रहा है। ये सिलेबस रिड्यूस करने के बाद हमें बहुत सारी कन्फ्यूजन देखने को मिल रहा है। बाय द वे आपको एट चैप्टर का पूरा कर लेना है, क्योंकि कहीं से भी एग्जामिनर क्वेश्चन दे सकता है।
ये वाला कर ले, जैसा क्वेश्चन आया था दिखा रहा हूँ मैं। बाय the way इतना ही क्वेश्चन था, thirty nine number last question था। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आई होप कि आपको सभी समझ में आया होगा। सो, एक काम करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट के अंदर एक थैंक्स ज़रूर लिखना है। हमें भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है, स्टूडेंट भी मेहनत करते हैं हमारे साथ साथ आप लोगों का हेल्प करने के लिए कि वो पीडीएफ बनाते हैं फिर सेंड करते हैं, लाते हैं। सो, उनको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। आप भी एक काम करें कि एक लाइक करना है और एक थैंक्स ज़रूर लिखना है कमेंट बॉक्स में। आपको जो भी वीडियो चाहिए, आपको ओल्ड क्वेश्चन चाहिए अगर 2015, 16, यहाँ तक का 14 का भी क्वेश्चन अगर चाहिए, थर्टीन का भी चाहिए, 2015 से लेकर 2021 के अंदर जितना question paper चाहिए, half yearly, pre final, final, वो सब मैं एक ही वीडियो का प्लेलिस्ट दे दूंगा। मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमारा चैनल है bright education centre. यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट में जाना है, आप ज़रूर जाइएगा। ये देखिए मैं प्लेलिस्ट में गया। प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपको थोड़ी स्लाइड करना है नीचे, आपको ये दिखाई दे रहा है, ये वाला देखें, HSLC old question paper, right. हालांकि डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे दूंगा, इसके बावजूद भी मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे 42 पेपर दिया गया है, 42 वीडियो है यहाँ पे। इसको एक बार क्लिक कीजिएगा, देखिए देखिए 19 का है, 17 का है, 15 का है, 17 का है, 18 का है, 17 का है, 17 का मैथ्स है, कंपार्टमेंटल है, फाइनल है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देख रहे हैं आप यहाँ तक का। ये देखिए half yearly का क्वेश्चन पूरा भर भर के है, यहाँ पे सभी half yearly का क्वेश्चन मिलेगा। सोशल हो, साइंस हो, जोरहाट डिस्ट्रिक्ट हो, तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट हो, dibrugarh district हो, kokrajhar district हो, कहीं भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो, बहुत सारा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सो प्लेलिस्ट आपको दे दिया जाएगा, आपका जो इच्छा जो चॉइस करना है चॉइस करके देख सकते हैं। इसलिए लास्ट एक आखिरी कहना चाहता हूँ, आपको कोई चार्ज नहीं दिया लिया जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। आप चार्ज के तौर पे, अब समझिए गुरु दक्षिणा के तौर पे बस एक लाइक करना है और शेयर करना है, प्लस अपने दोस्तों को भी इनवाइट करना है कि वो आएँ और उनका भी सुविधा हो, उनको भी हेल्प हो, वो भी वीडियो से कुछ सीख सके। सो आप भी हमारी मदद करें, हम भी आपकी मदद करेंगे, मिलजुल कर आगे बढ़ेंगे। Bye bye, take care.